उसने चेहरा उठाकर कैस को देखा। मैंने तुम्हारे लिए बहुत कुछ किया कैस, तुम्हें कोई हक नहीं है तुम बदले में मेरे साथ ये करो। उस रात मैंने तुम्हारी बीमारी ढांप ली थी, तुम्हें कोई हक नहीं था तुम मुझे यूं जाहिर करो। ये गिला भी था और मिन्नत भी।
मैं कर रहा हूँ।
उससे बेयकीनी से सीने पे उंगली रखकर पूछा,
You asked for it. मैं तुम्हारे पास आया था, मैंने कहा था उसे छोड़ दो और मेरे पास वापस आ जाओ, लेकिन तुम।
ठीक है, मैंने उसे छोड़ा। उसका ख्याल, उसकी वापसी की उम्मीद, उसकी फ़िक्र सब छोड़ा। मैंने मेहदी कम्बीर पे दस्तबरदारी दी। वो उसकी बात काट कर उसकी आंखों में आंखें डालकर बोली, कैस ठहर गया, उसे देखा, फिर उसकी आंखों में तपिश उभरी।
दिल से छोड़ो, ये लफ्ज़ मुझ पर असर अंदाज नहीं हो रहे।
कैस सख्ती और बेबसी के दरमियान बोला, मेरे पास लफ्ज़ से लफ्ज़ हैं और अगले कई साल तक लफ्ज़ ही रहेंगे। उसकी आंखों उसकी आंखों के सामने कैस का चेहरा धुंधला पड़ गया। आंसुओं ने सब धुंधला किया। दिल उसके साथ था, है और रहेगा। उसे बेइख्तियार हिचकी ली। उसे प्लीज़ ढूंढो, वो नहीं मरा, वो जिंदा है। उसे वापस लाओ प्लीज़, वो नहीं मरा।
जानता हूँ मैं।
वो धीरे से बोला। जीनिया का सांस जहाँ था वहीं थम गया। वो नम आंखों से टुकर टुकर उसका चेहरा देखती रही।
जो उसे लेकर गए हैं बिल्कुल ठीक किया है। उसे मुझे हर्ट किया, अब उसे हर्ट होना चाहिए। वो बहुत बुरी मौत मरेगा, बल्कि यूं समझो वो मर गया। यहाँ से जाने के बाद उसकी ज़िंदगी क्या है?
तुमने मारा है उसे, वो जहाँ है तुम ले गए हो।
उसे तुम्हारे करीब नहीं आना चाहिए था, उसे हमारे दरमियान नहीं आना चाहिए था।
ये तुमने किया है। जीने की आवाज़ उसकी अपनी नहीं लगती थी। चेहरा सफ़ेद पड़ रहा था।
यहाँ तुम्हारा एतराफ़ जुर्म रिकॉर्ड होना है, मेरा नहीं।
शाने उचकाते शान बेनियाजी से कहा, और मेरे मुतल्लिक इतने झूठ क्यों खड़े? अगर तुम्हें वाकई मुझसे मोहब्बत है तो मैं यहाँ क्यों हूँ? उससे हथकड़ी में जकड़े उसके हाथ थाम लिए, उन पे उंगली ट्रेस करने लगा। वो जितना हाथ खींचने की कोशिश करती, कैस उतनी गिरफ्त सख्त करता।
क्योंकि तुमने मुझे हर्ट किया जीनिया। मैंने तुमसे बहुत मोहब्बत की और तुमने मुझे छोड़कर हर दफ़ा उसे चुना। कितनी बार समझाया तुम्हें, लेकिन तुम हर दफ़ा मेरी नरमी का नाजायज़ फ़ायदा उठाती रही। अब बुलाओ उसे, देखता हूँ वो तुम्हारे लिए आता है या नहीं।
जीने के लब इस्तिज़ाइया मुस्कुराहट में ढले। तुम्हारी मोहब्बत बहुत खुदगर्ज है, सिर्फ अपने बारे में सोचती है, लेकिन याद रखना, I will survive this.
Obviously you will. ये सर्वाइव करने के बाद ही तो तुम मेरे पास आओगी। मलका बनने की औकात नहीं थी तुम्हारी, लेकिन महल में हरम में रखी औरतें कितनी हैं किसी को क्या मालूम।
वो इस कैस को नहीं पहचान सकी जिसे वो जानती थी। वो अंधेरे और रोशनी के दरमियान ठहरा था और ये आदमी इसके चारों अतराफ अंधेरा था। उसके लम्स में बस घुटन और कराहत थी। जीनिया को अपने सारे बदन में चूंटियाँ रेंगती महसूस हुई।
तुम्हारे लिए अब भी वापसी होगी, लेकिन हैसियत बदल कर।
वो चंद लम्हे मज़ीद उसे देखती रही, फिर हंस पड़ी। गीली नम आंखों से अजीब खोखले अंदाज में हंस पड़ी। गर्दन झुकाए वो हंसती चली गई, फिर सीधी हुई, उन्हीं मुस्कुराती आंखों से उसे देखा। I am not a prize to be won. एक एक लफ्ज़ तोड़कर अदा किया। सच बताऊं तो एक एक मिनट मुश्किल है यहाँ। कल का दिन कयामत होगा। मैं चाहती हूँ तुम मुझे निकालो, कोई आए और यहाँ से मुझे निकाल ले, लेकिन ये नहीं होगा। बस तुम एक बात याद रखना, तुम मेरे हर लम्हे की तकलीफ़ का हिसाब दोगे। ये बोहतान, ये ज़िल्लत, ये कैद, तुम हर चीज़ का हिसाब दोगे। मेरे बाहर आने का इंतज़ार करो, तुम मेरी खाक तक नहीं पा सकोगे। उसके हंसते पे उसके बाल कंधे से ढलक कर आगे को गिर रहे थे। कैस मबहूत रह गया। कैस की गिरफ्त उसके हाथों पे ढीली पड़ी। अब यहाँ से जाओ, इससे पहले मैं चिल्ला चिल्ला कर सबको इकट्ठा कर लूँ। यहाँ से जाओ। उसकी तरफ पीठ कर गई। मैं तुम्हारी शक्ल भी नहीं देखना चाहती। उसकी पुश्त पर फैले शहद रंग बाल किसी आबशार की मानिंद थे। कैस सांस लेना भूल गया। कई लम्हे कई सांसें वो यूं ही उसे देखता रहा। फिर मैकान के अंदाज से उसके बाल अपने हाथों में लिए, नहायत नरमी से उन्हें आंखों से लगाया, फिर नाक के करीब ले जाकर उनकी खुशबू महसूस की। ज़ीनिया हाकिम जामिद रह गई, वो हिल भी न सकी। कैस अब उसके बालों को लबों से हल्का सा छू रहा था। कोई बेख्तियारी कैफियत थी जिसमें अकल खो चुका था। उसकी कुर्बत, उसकी खुशबू वो काबू खो रहा था।
तुम मेरी शक्ल नहीं देखना चाहती, दुरुस्त, मगर मैं सवाए तुम्हारे किसी और को नहीं देख सकता। मेरा क्या?
वो उठ खड़ी हुई, बाजू फ़ौरन सीने में बांध लिए, शॉल से बाल ढके, चेहरा ढका। वो खौफज़दा थी। कैस के दिल को कुछ हुआ। मैं कुछ भी नहीं भूलूंगी। मैं बाहर आकर तुमसे अपना हिसाब लूंगी। लम्हों की फसूं हेजी एक छनाके से टूटी। कैस चेहरे पर हाथ फेरता गहरी सांस भरता उठ खड़ा हुआ।
फ़िलहाल तुम यहाँ बैठकर मेरा हिसाब चुकाओ, मिसेस मेहदी गंभीर।
ठंडे हकारत भरे लहजे में कहते हुए वो बाहर निकल गया। एस एच ओ के साथ बाहर जाते हुए उससे मज़ीद कुछ कहा था।
इसके बाजू का ज़ख्म और मज़ीद किसी ज़ख्म का कोई इलाज नहीं होना चाहिए। जितना हो सके सख्ती से पेश आए।
गाड़ी में बैठते हुए वो रुका। गार्ड ने नामहसूस अंदाज में कुछ रकम एस एच ओ की जेब में भर दी।
मेरे कहे पे अमल हो जाना चाहिए। बिल्कुल सर, जैसा आप चाहें।
वर्दी वाला ईमान का सौदा करते हुए हंसता रहा। अंदर उस कमरे में मौजूद सीनियर हाकिम के लिए ये रात बहुत लंबी थी। कैस के जाते ही उसके चेहरे पर शिकस्त और खौफ के आसार दोबारा नुमादार होने लगे थे। वो वापस उस कुर्सी पर आकर बैठी, मगर उसके जिस्म में सांस नहीं था। कैस गंभीर उसके जिस्म से सारी सांस निकाल चुका था।
थाना अपने आप में एक निरी अज़ियत होता है, मगर वो अज़ियत उस वक्त बढ़ती है जब सलाखों के पार कोई अपना खड़ा हो। ज़ीनिया हाकिम के लिए वो लम्हा मौत था जब उस कोठरी में एस एच ओ के मुहैयत में झुके हुए कंधों के साथ हाकिम नवाब अंदर आए। वो उस कुर्सी पे मर गई थी हमेशा के लिए। वो इस थाने से शायद निकल आती, वो यहाँ से कहीं दूर चली जाती, मगर वो यहाँ मरी थी। ये उसकी पहली मौत थी। पहली मौत याद रहती है, वो उसे याद रखेगी। हाकिम बगैर उसकी तरफ देखे कुर्सी खींचकर उसकी दाईं जानिब बैठ रहे थे। वो निगाहें नहीं उठा सकी। ज़िल्लत की अथाह गहराइयाँ थीं जिनमें वो डूब गई थी। कई लम्हे बाद हाकिम ने उसका जला हुआ हाथ अपने हाथ में लिया।
मैं जानता हूँ अब्दुल्ला झूठ बोल रहा है।
उनका सर झुका हुआ था।
तुम्हें यहाँ लाकर उससे बहुत गलत किया है। तुम, मैंने पता किया है, एफ आई आर हो गई है। फिक्र मत करो, मैं तुम्हें यहाँ से निकाल लूँगा। मैं सब ठीक कर दूँगा।
ज़ीनिया खामोश रही। चंद लम्हे वो खुद भी कुछ नहीं कह सके। कुछ समझ नहीं आ रहा था यहाँ बैठकर वो क्या कहें।
वकील का बंदोबस्त हो गया है।
वो बहुत देर बाद बोले, बशर नहीं आया। अटक अटक कर अल्फाज अदा हुए।
वो होटल में है, उसे कुछ काम पड़ गया था। हम अब्दुल्ला के घर जा रहे हैं, तुम फिक्र मत करना।
उन्होंने मुड़कर एस एच ओ को देखा।
कोई डॉक्टर बुलाएं, इस जख्म का इलाज ज़रूरी है।
एस एच ओ ने कुछ सख्त कहने को मुंह खोला, मगर उसी पल वरियाम अंदर दाखिल हुआ। वो काफ़ी उजलत में लगता था। हाकिम को देख कर ठहर गया, फिर एस एच ओ को देखा। उन्होंने आंखों में तारुफ करवाया, वो सर हिला कर रह गया।
मैं इस केस का इंचार्ज हूँ, वरियाम बेग।
वो हाकिम के करीब खड़े होते हुए बोला। फिर ज़ीनिया का ज़ख्म देखा और बाहर किसी को आवाज़ दी।
कहकर गया था मैं, डॉक्टर बुलाओ, बुलाया नहीं।
अंदाज में सख्त नागवारी थी।
तुम फिक्र मत करना, सब ठीक हो जाएगा।
हाकिम अब भी उससे वही दोहरा रहे थे। ज़ीनिया चुपचाप उन्हें तकती रही, यूं ही उनकी आंखों में देखते हुए। अब्दुल्ला सच कह रहा है। उससे रवानी में वो कहा जो वो आज तक नहीं कह पाई थी। हाकिम नवाब के उस मजबूत हाथ ने उसे भी मजबूती थमा दी थी। मेरा और मेहदी का निकाह हो चुका है, बाकी सब झूठ है, सिर्फ ये सच है, वो निकाह सच्चा है। चंद लम्हों के लिए वो साकित रह गए, बिल्कुल खाली हाथ। बलाज का दोस्त था मेहदी। ज़ीनिया ने इजाफा किया, बलाज ने मुझे तलाक दे दी थी अब्बा, और फिर उससे कहा वो मुझ पे कारी बदकार औरत जिसे गैरत के नाम पे कत्ल किया जाता है करेगा। मैं डर गई थी अब्बा, मैं राज़ी हो गई, लेकिन उससे अब्बा का हाथ मज़ीद मजबूती से जकड़ लिया, होंठ काटे। मैंने मेहदी से तलाक लेकर बलाज से शादी से इनकार कर दिया था। मुझे बलाज के पास वापस नहीं जाना था। वो उन्हें ठहर ठहर कर तोड़ तोड़ कर बताती रही। उसके सामने खड़ा वरियाम भी सुनता रहा, हाकिम भी सुनते रहे। कई लम्हे बाद हाकिम बगैर कुछ कहे उठ रहे थे। कंधे मज़ीद भारी।
आंखें झुकी हुई। मेरा कोई कसूर नहीं है, मैं डर गई थी। मुझे लगा था बलाज आपको बताएगा और सब ख़त्म हो जाएगा। वो अब भी कुछ नहीं बोले, सुना, सब किया और चुप रहे। फरीदा अंदर आई तो वरियाम हाकिम के साथ बाहर निकल गया। कैस गंभीर ने जीनिया हाकिम से जो छीना था, उसका अजाला कोई नहीं कर सकता था, कैस खुद भी नहीं। फ़र्द जुर्म। वो गांव से आई लड़की थी जिसके ख्वाब बड़े बड़े थे। उसे अपनी गाड़ी चाहिए थी, घर, पैसा सब, मगर जिस गाड़ी में वो बैठी थी वो police मोबाइल थी। गाउन बदल चुका था। उसके घर की तरफ से आए सफ़ेद रंग के लिबास में सफ़ेद ही दुपट्टा सर पे उड़े उससे चेहरा ढांप रखा था। अदालत के बाहर उसे एक बार फिर जिस चीज़ का सामना करना पड़ा वो ज़िल्लत थी। इंसान ने जो काम ना किया हो उसकी सज़ा झेलना ज़िल्लत ही होती है। वो मोबाइल में बैठी खाली खाली निगाहों से उस हुजूम को देखती रही जिसके पास कोई सबूत तक नहीं था कि वो गुनाहगार है। लोग फैसला करने वाले होते कौन हैं? अदालत के बाहर लोगों का समंदर था, अवाम मुश्ताल थी, मीडिया का समंदर था। कैमरे और माइक सामने खड़े लोग को बस खबर चाहिए थी। वो तीन से चार ख़वातीन के नरगे में थी और उनके गिर्द police का दायरा था। उनके आगे क़यादत में वरियाम था। वो सपाट चेहरे के साथ दरमियान में रास्ता बनाता निकलता जा रहा था। उससे एक मरतबा भी जीनिया को बेयार और मददगार नहीं छोड़ा था। जीनिया ने गर्दन झुका रखी थी। उसे धक्के लगे। उसके जले हुए बाजू को कई बार ज़ोर से पकड़ा गया। उसके पैरों पे भारी बूट उसकी उंगलियां कुचलते चले गए। मजमे में कई लोगों ने उसे गाली निकाली थी। वो लब भींचे गर्दन झुकाए चल रही थी। कैस ज़मान उसे उस मुकाम पे ले आएगा ये उससे इस ज़िंदगी में नहीं सोचा था। उसने हल्की सी गर्दन उस वक्त उठाई थी जब वो कमरा अदालत में लाई गई। वरियाम उससे ज़रा फासले पे बैठा उससे कुछ कह रहा था, शायद अदालती कार्रवाई समझाने की कोशिश। जीनिया की निगाहें उस तरफ उठी जहाँ से कैस गंभीर अंदर आ रहा था। सपाट चेहरे के साथ मीरा उसके साथ थी और एक तरफ बख्तियार। वो एक मुकम्मल ख़ानदान था, मुसीबत में साथ साथ। उससे गर्दन फेर कर नहीं देखा, मगर वो सुन सकती थी। बलोची ज़ुबान में बात करते हुए उसके दादा उसके बारे में कुछ कह रहे थे, उसके कज़न और उसके चचा भी। वकील उसकी दाईं तरफ आकर बैठा, तब उसकी निगाह बशर से मिली। चंद लम्हों का खेल था, वो उसे देखता रहा। जीनिया ने भी उसे ही देखा। वो उसकी नज़रों में अपने लिए जो देखना चाहती थी वो मकफूद था। फिर वो बगैर कुछ कहे उससे पिछली नशिस्त पे बैठ गया। वो लाताल्लुक था, ऐसे जैसे उसे जानता तक ना हो। अदालती कार्रवाई शुरू हो गई थी। फ़र्द जुर्म आयद होने वाला था। वो शायद मुलजिमा से मुजरिम बनने वाली थी। अदालत की तरफ से उसे एक कागज़ दिया गया था जिसमें उन इल्ज़ामात की वो लिस्ट थी जो उस पर लिखाए गए थे। उसने हर हर लफ्ज़ पढ़ा, फिर उसने देखा कैस उसे तक रहा था। जीनिया चंद पल उसे देखती रही, फिर उससे पेन थामा और कागज़ पर लिखा, प्लीड नॉट गिल्टी। लिखकर उससे कैस को दोबारा देखा। उससे शुबा हुआ था कि जीनिया तलखी से मुस्कुराई है। फिर उससे बेआवाज़ उसके लब हिलते देखे।
I am not a prize to be won. वो इनकार कर रही थी हर उस इल्ज़ाम पे जो उस पर लगा था। हाँ, मगर उसने दावत दे डाली थी हर उस ज़िल्लत को जो अगले चंद पल में उसका मुकद्दर बनने वाली थी। उससे कागज़ आगे बढ़ाया। वकील ने बाआवाज़ बुलंद वो तीन लफ्ज़ पढ़े। कैस सर को हल्का सा खम दिया, यूँ जैसे उसने उस चैलेंज को कबूल किया हो। अब जंग तो फिर जंग सही। मुद्दई तीन लाख का स्याह सूट पहने, दो लाख के चमकते जूते पैरों में डाले, बालों को अच्छी तरह सेट किए वो कटहरे में खड़ा था। उससे एक नज़र जीनिया को देखा, वो उससे ही देख रही थी। क्या आ गया था उनके दरमियान? क्या शय थी जिसने कैस को इस नहज पे ला खड़ा किया था? या फिर वो ऐसा ही था, एक ज़रा सी गलती, गलत फहमी पे छाँव से खींच कर धूप में ला खड़ा करने वाला। इस्तगासा। सरकार की तरफ से वकील जो मुद्दई की तरफ से होता है, वो कैस के सामने आकर खड़ा हुआ।
आप अदालत को अपना नाम और पेशा बताएं।
कैस के सामने खड़ा वकील कह रहा था।
कैस ज़मान गंभीर, मैं पिछले कई सालों से एक फैशन डिज़ाइनर और टेक्सटाइल इंडस्ट्रियलिस्ट हूँ।
गर्दन उठाए संजीदगी से जवाब दिया।
मकतूल से आपका ताल्लुक? वो मेरे चचा का बेटा था। इकतीस दिसंबर की रात क्या हुआ था और आप इस वाक़े का ज़िम्मेदार किसे समझते हैं?
उससे गर्दन तिरछी करके एक बार फिर जीनिया को देखा। एक लम्हे के लिए उसका दिल किया वो यहाँ से पलट जाए। उस पर गुस्सा, नफ़रत, उस पर आया तैश एक तरफ, मगर वो तो जीनिया थी। उससे कैस गंभीर को हर भंवर से बाहर निकाला था। उसकी महफूज पनाह वो उसके लिए कुछ भी कर सकता था ना। उसे ढेर सारा थूक निकला, हर ख्याल को झटका और कहना शुरू किया। हर वो लफ्ज़ जिस पे कोई भी शरीफ इंसान ज़मीन में खड़ जाए, वो ऐसे ऐसे किस्से सुनाता रहा जिसका हकीकत से कोई ताल्लुक़ नहीं था। वो भरी कचहरी में उससे बोहतान लगा रहा था। कैसम के कई मर्दों से उसे जीनिया का रिश्ता जोड़ा। वो जो जो गर्दन झुका रही थी, कैस जहर उगल रहा था। उसके किरदार के बखिए पूरी तरह उधेड़ देने के बाद वो हर तरह से उसे लालची और फ्रॉड साबित करता रहा। वो बस सुनती रही। वो उसके सामने उसकी नसों से गिर रहा था और वो गिरता चला गया। उसे जीनिया और मेहदी के ताल्लुक तक को एक गाली बना दिया और अपने आप को एक फरिश्ता साबित करने के लिए इल्ज़ामात लगाए कि वो यानी जीनिया हाकिम कई बार उसे प्रवोक कर चुकी है।
मैं अदालत से दरख्वास्त करता हूँ कि मेरे भाई के कत्ल की तफ्तीश करवाई जाए। पैसा और ज़ाती अनाद की बिना पे ये मेरे भाई के साथ होने वाली इस नाइंसाफ़ी के लिए जीनिया हाकिम को कड़ी से कड़ी सज़ा दी जाए, वरना इस तरह हम कितने भाई खो देंगे। मैं जिसे खो चुका हूँ वापस नहीं आ सकता, लेकिन कोई और इस तकलीफ़ से गुजरे ये नहीं होना चाहिए।
वो कटहरे से नीचे उतरा। वकील हाथ उठा उठाकर उसके हक में और कैस गंभीर की शख्सियत और उसके किरदार के गुन गा रहा था। जीनिया सुन रही थी। एक मासूम के किरदार के परखच्चे उड़ाकर अब एक मर्द के किरदार के गुन गाए जा रहे थे। मर्द का अच्छा किरदार किसी को याद नहीं रहता और औरत का बुरा किरदार कोई भूल नहीं पाता। उसका अच्छा किरदार एक मर्द ने बुरा बताया था और ये मुआशरा अब उसे नहीं भूलने वाला था। तफ्तीश।
कटहरे में खड़े वरियाम बेग से हलक लिया जा रहा था। हल्के आसमानी रंग की वर्दी वाला मर्द हाथ हवा में बुलंद किए हलक ले रहा था। उससे एक नज़र जीनिया को देखा, फिर कैस को और फिर दूसरी रो में बैठे एसपी को। वो आंखों ही आंखों में उससे जो कह रहे थे वो समझ चुका था। खैर अपने बारे में वो कहता था, वरियाम पैदा ही नाफरमान हुआ है। संजीदा और बेतासुर चेहरे के साथ उससे कहना शुरू किया।
इकतीस दिसंबर की रात बारह बजे से कुछ देर कबल मैं क्राइम सीन पे पहुंचा, जो कि बहुत बुरी तरह जल चुका था। फोरेंसिक टीम police से पहले आ चुकी थी और उनकी दी हुई रिपोर्ट मुझे आज सुबह ही मौसूल हुई है। दो दिन की हंगामा आराई और मसरूफियत के बायस अब तक क्राइम सीन का मुआयना भी सौ फीसद नहीं हो सका। मुझे अब भी लगता है कि कुछ मिसिंग है।
वो ठहर ठहर कर बेहद रवानी के साथ कह रहा था।
इब्तदाई तफ्तीश के मुताबिक मिस जीनिया हाकिम झूठी भी साबित नहीं हुई और हम उन्हें सच्चा भी नहीं कह सकते। ये केस बहुत पेचीदा है योर ऑनर। मुझे कुछ दिन का रिमांड दिया जाए, क्योंकि इस केस के जितने पहलू हम पे और हमारी टीम पे खुले हैं वो इतने सीधे हैं नहीं जितने लगते हैं।
वो एक लम्हे को रुका।
मौके पर मौजूद लोगों की तादाद दो सौ से ज़ायद है और हर शहादत दूसरी शहादत से मुख्तलिफ। मिसेस गंभीर और कैस गंभीर के बयान में बहुत तज़ाद है और ये दोनों ही आइनी शाहिद हैं। इसके अलावा तीसरी आइनी शाहिद कत्ल की रात के बाद से अब तक अपने हवासों में नहीं है। अदालत से दरख्वास्त है कि कुछ वक्त दिया जाए। मैं और मेरी टीम बहुत जल्द नताइज से आगाह करेंगे।
वकील ने उससे चंद मज़ीद सवालात किए, वो तहम्मुल से जवाब देता रहा। अदालत की तरफ से उसे सात रोज़ा रिमांड मिला था। अमीरों का कत्ल हर दफ़ा उसके लिए एक दिलचस्प कहानी की तरह आता था, मगर इस बार वरियाम बेग अदालत से जाते हुए भारी दिल के साथ गया था। कुछ था जो उससे बुरा लग रहा था। रिमांड। कमरा तफ्तीश पूरी तरह से बदल चुका था। दो भारी भरकम औरतें एक कोने में बैठी हाँफ रही थीं और दूसरे कोने में फ़र्श पे औंधे मुंह कोई लड़की गिरी हुई थी। उसके चेहरे पे गर्दन और जिस्म के हर हर हिस्से पे अब निशान थे और वो मुंह से खून थूक रही थी। गहरे सांस लेते हुए वो बामुश्किल अपना तनफ़्फ़ुस बहाल कर रही थी। जिस्म में जो टीसें उठ रही थीं उनका कोई मुकाबला नहीं था। कराहते हुए वो बहुत बुरी तरह दर्द से सिसक रही थी। कमरे के ऐन बीचों बीच कुर्सी पे टांग पे टांग चढ़ाए वरियाम बैठा था। कमरे के वाहिद रोशन दान से जो रोशनी आ रही थी वो उसके चेहरे पर पड़ रही थी। वो कोई देवता नहीं था, वो कोई ज़ालिम नहीं था, वो बस एक police ऑफिसर था जिसे अपने करियर का सबसे बड़ा केस मिला था। उस लड़की और उसकी हालत देख उसके चेहरे पे कोई तासुर नहीं आया था। कई मिनट बाद वो लड़की सुकड़ी सिमटी सी एक कोने में बैठी थी। उसकी आंखें बंद थीं और चेहरे पे कर्ब था। जब वरियाम कुछ वक्त के ब्रेक के बाद वहाँ आया था।
वजह, साथी, तरीकाकार, क्या बताना चाहोगी मिसेस गंभीर?
उसके चेहरे पे नज़र जमाए महसूस अंदाज से पूछा। वो कुर्सी खींचकर उसके सामने कुर्सी ला कर बैठा। जीनिया ने पैर समेट लिए, घुटने सीने से लगाए, वो हरासा अंदाज से पीछे हुई।
फिक्र मत करो, तुम्हारे हुस्न का असीर नहीं होने वाला मैं।
वो बेफिक्री से बोला,
माना तुम खूबसूरत हो, लेकिन ऐसा क्या था तुम में जो दो मर्दों को पीछे लगा लिया, बल्कि तीसरे को कत्ल भी करवा दिया।
मार पीट, गालियाँ, फटकार, वो नहीं टूटनी थी और नहीं टूटी। किरदार पे हर औरत टूट जाती है और वरियाम वही आजमा रहा था।
मुझे तुम पे बिल्कुल तरस नहीं आ रहा, न तुम्हारे लिए बुरा लग रहा है, बल्कि अगर मेरे ज़रा मोरल्स ना होते तो मैं बाकायदा खुद तुम पे हाथ उठाना पसंद करता। मेरे मारे हुए इंसान खुद को बंदर कहते हैं। बताओ ना, कैसे दाम में लाई दो दो मर्द, कैसे ताल्लुकात रहे दोनों से।
वो चुपचाप लब से ये दर्द बर्दाश्त करती रही। उसके बाजू में दर्द उठ रहा था, बस दर्द। वरियाम की बातें उसे ज़मीन में गड़ने पर मजबूर कर रही थी।
यहाँ से बाहर निकलना है।
यकदम उसके लहजे में शीरीनी खुल गई।
जाना है बाहर।
सीनिया ने बाल चेहरे से हटाकर एक तरफ किए, उसे देखते हुए धीरे से सर अस्वात में हिलाया।
उसके लिए तो मेहनत करनी पड़ेगी। मेहनत करोगी?
मैं नहीं, कुछ नहीं किया, नकार ज़दा लहजा।
तुमने नहीं किया, मान लिया। सबूत क्या है?
हन्नूस नरमी से कह रहा था।
किसी ने तो किया है ना, और कौन कर सकता है? ये केस वन डायमेंशनल चल रहा है। तुम सोचो, अगर तुम नहीं तो कौन? दुनिया दूसरा शक किस पर करेगी?
दुनिया अंधी है। पहला और आखिरी शक कैस गंभीर पे ही जाना था। वो बामुश्किल सीधी होकर बैठी और आपको देखा। गैरत के नाम पे कत्ल, दहेज के नाम पे कत्ल, जायदाद का तनाज़ा, हर रुख उसी की तरफ जा जाएगा, मगर इस पे कोई नहीं बोलेगा। जो होगा मेरे साथ होगा। तुम भी अंधे, कानून भी और मुआशरा भी।
मेरा तुम्हारे साथ कोई ज़ाती अनाद नहीं था, ना है, लेकिन मैं संकी हूँ।
उसने उंगली से दिमाग पे दस्तक दी। आंखों में सुर्खी और एक अजीब जुनून था।
जब तक मुझे असल कातिल नहीं मिल जाता, दो मिनट भी सुकून से नहीं बैठ सकता मैं। इसलिए या तो तुम या फिर असल कातिल।
वो उठ खड़ा हुआ। जीनिया ने उसे निगाहें उठाकर भी नहीं देखा।
एक और बात।
वो जाते जाते रुका, मुड़कर उसे देखा।
कैस ज़मान तुमसे मिलना चाहता है।
मुझे नहीं मिलना। अगर तुम मेरी इजाज़त के बगैर ये करना चाहते हो तो दुरुस्त, ठीक। वो आंखें सुकेड़ चंद लम्हे वहीं खड़ा उसे देखता रहा, फिर पलट गया। जितने बुरे तरीके से इस बार उसका दिमाग घूमा था, ऐसे तो पंद्रह साल सर्विस में कभी नहीं हुआ था। ना वो टूट रही थी, ना कोई दूसरा सिरा हाथ आ रहा था। सबूत। पेंट की जेबों में हाथ डाले सब्ज़ रंग के ढीले ढाले स्वेटर वाला मर्द एक कमरे में दाखिल हो रहा था। उसके पीछे सनोबर थी और वकार भी। कमरे में जर्द रंग की डू नॉट क्रॉस की पट्टियाँ लगी थीं। वो हाथों पे दस्ताने चढ़ाए अंदर आया।
खिड़की में खड़े होकर आंखें चुंधियाए वो सामने देख रहा था। वो जला हुआ फार्म हाउस, सफ़ेद इमारत जो खाक हो चुकी थी।
इब्राहिम के बारे में कुछ पता चला?
उससे खिड़की में खड़े होते हुए सवाल किया। मैं उसके ड्राइवर और चौकीदार के घर गई थी। वहाँ से पता चला कि उस स्कैंडल के मशहूर होने वाले दिन भी मेहदी इब्राहिम से मिलने आया था। मुलाजिम ने उसके हाथ में गन भी देखी।
यानी सरकार इतने मासूम नहीं जितना हमने समझ रखा था।
एक फांस निकल गई और वो खिड़की के करीब राइफल और उसका स्टैंड फिक्स कर रहा था। ये वैसे ही राइफल थी जिससे मेहदी गंभीर को गोलियां मारी गई थी। ड्राइवर बता रहा था अंदर उसकी बीवी काम करती है और उस रोज़ उससे सुना कि मेहदी अपनी बीवी के मुतालिक कुछ कह रहा था। उससे इब्राहिम को मारा भी था और धमकी दी थी कि इन तमाम खबरों की तरदीद की जाए। इब्राहिम वो आदमी है जो उसकी मौत से थोड़ा अरसा कबल तक मकतूल से नाराज़ रहा है। अगर उससे पोस्टमार्टम रिपोर्ट नहीं बदली तो मैंने कुछ देखा नहीं। सनोबर तल्खी से कहते हुए आगे आई और स्टैंड फिक्स करने में उसकी मदद करने लगी। वकार बेध्यानी में अपने मोबाइल पे कुछ टाइप कर रहा था। ये राइफल और इसका किराया कितना है जानते हैं आप? स्टैंड फिक्स करते हुए वो सीधी हुई। बिल भरना पड़ेगा। हर दफ़ा मैं अपने पैसे आपके शौक में नहीं झोंक सकती बॉस।
बहुत पैसे हैं मेरे पास, राइफल के साथ तुम्हारा किराया भी दे दूंगा।
उसने कभी पैसे देने से इनकार नहीं किया था। हाँ, मगर दिए नहीं थे, ये अलग बात है। वरयाम पलटा। अब एक मुख्तलिफ ज़ाविये से खड़े होकर फार्म हाउस की उस बालकनी को देखने लगा। वहाँ एक इंसानी पुतला था जो दूरबीन से नजर आता था। उससे राइफल स्टैंड से निकाली और कंधे पे रखी। अब वो कंधे पे रखी राइफल का निशाना ऐन दिल का मुकाम रख रहा था।
कत्ल लड़की ने नहीं किया।
कहते साथ उससे फायर किया। गोली पुतले को जाकर लगी और वो पीछे फोर्स लगने से पीछे हुआ और फिर दो मज़ीद फायर किए और पुतला काफ़ी दूर जाकर गिरा, कमरे की दीवार तक दूर। वकार उन दोनों से बेनियाज कोई बहाना बनाकर बाहर जा चुका था। क्या हम पहले दिन से नहीं जानते कि कत्ल लड़की ने नहीं किया? सनोबर बेसारी से बोली, लेकिन अगर उससे नहीं तो फिर किससे? और उससे नहीं किया ये आपको कैसे पता? और यही बात आप कोर्ट में कैसे साबित करेंगे?
पहले तो उस इब्राहिम से पूछो। गोली लगने पे जब बंदा पीछे गिरा तो उसके बूट पे अगर कुछ चिकना था भी तब भी वो पीछे ही गिरेगा। या उसके बाप ने नई साइंस ईजाद की है जिसमें गोली लगने पे बंदा आगे गिर रहा है। अभी इसकी औलाद, उसका वारंट निकलवाओ और ज़रा उसको साइंस पढ़ाऊं मैं।
उकताहट से कहते हुए वो झुककर खिड़की के पास एक एक चीज़ पे गौर कर रहा था। नया नया पेंट हुआ था, कुछ कुछ कतरे वहीं गिरे हुए थे। उस घर का मालिक भी हिरासत में था। ये वही घर था जहाँ से मेहदी को गोली मारी गई थी। उसे किसी ने पीछे से धक्का दिया है, ये भी हो सकता है। और रिपोर्ट में ये बात वाज़ेह है, कोई झोल नहीं है बॉस। उसने अपनी तरफ से सब क्लियर रखा है, लेकिन एक बात है, उसका दिल बाईं तरफ था, लेकिन जीनिया कहती है उसका दिल दाईं तरफ है। सनोबर गहरी सांस लेते हुए कमरे की खिड़की से टेक लगाए बैठ गई। जेब से सिगरेट का एक पैकेट निकाला, फिर एक सिगरेट और लबों में दबाए। अब वो सिगरेट सुलगा रही थी। उसके चेहरे पर भी इज़्ज़राब था।
वो कैस गंभीर, उसके बारे में बहुत कुछ खौफ है। मैंने पता करवाया है, जैसा नज़र आता है वैसा नहीं है।
मुझे नहीं लगता वो कातिल है। सनोबर ने मुदाखलत की। अच्छा खासा ट्रॉमेटिक आदमी है जो आग से डरता है। उसके प्लान में कभी आग शामिल नहीं हो सकती। उसे सिगरेट की गहरी कश लिए धुआं हवा में छोड़ा। या फिर ये हो सकता है कि आग वाकई शॉर्ट सर्किट की वजह से लगी हो। मुझे लगता है आग सिर्फ इसलिए लगाई गई ताकि बॉडी शनाख्त के काबिल न रहे, लेकिन कैस ऐसा नहीं लगता।
मेहदी का कातिल मुझे भी नहीं लगता वो। उसके पैटर्न मुख्तलिफ है। तुमने गौर किया, कत्ल के पूरे एक दिन बाद उससे एफ आई आर करवाई, क्योंकि वो हर कदम तय करके चलता है। अगर वो कत्ल करता भी तो झोल नहीं छोड़ता, जैसे अपने पिछले किसी कत्ल में नहीं छोड़े।
वो दीवार से सफ़ेद चूरा एक छोटे से प्लास्टिक बैग में मुंतकिल करते हुए उसके सामने आकर बैठा।
हालिक हुसैन और कैस गंभीर की एक लंबी कहानी है, लेकिन जैसे ही कैस के पास पैसा आया, हालिक हुसैन का कत्ल हो गया। माजी में उसे गांव से निकालने वाला उसका अपना मामू था और कुछ अरसे कबल उसका भी कत्ल हो गया। पैटर्न दोनों का एक, जगह भी एक।
और कातिल भी एक, कैस गंभीर। स्नोबर ने लुकमा दिया। वरियाम ने कुछ सोचते हुए सर को नफ़ी में हिलाया।
ये मेरा अंदाज़ा है, कत्ल शायद उससे ना किया हो बल्कि करवाया हो, या शायद उसका इस सबसे कोई ताल्लुक ना हो।
अगर किया भी है तो क्या फ़र्क पड़ता है? हम कैस की पिछली ज़िंदगी का किस्सा सुनने नहीं बैठे। हमें मेहदी के कत्ल का मामला हल करना है। वो कुछ झुंझलाई।
बात वहीं आकर ख़त्म होती है। हालिक हुसैन ने उसे हर्ट किया, मारा गया। उसके मामू ने उसे हर्ट किया, मारा गया। मेहदी ने उसकी साबका मंगेतर से शादी कर ली। टेक्निकली उससे भी कैस को हर्ट किया। जीनिया ने उसे छोड़कर किसी और को चुना। हर मर्द की अना हर्ट होगी, उसकी भी हुई। क्या आदमी है, एक को ऊपर पहुंचा दिया, दूसरे को जेल। मसला यह है कि उसे हर्ट करने वाला हर इंसान कुछ वक्त बाद मर क्यों जाता है? खुदा उस पर कुछ ज़्यादा मेहरबान है या कैस बात आते खुद शैतान है।
पिछले दो कत्ल एक पैटर्न पे हुए थे और ये कत्ल मुख्तलिफ है। इसके अलावा मुझे अब तक ये समझ नहीं आ रही कत्ल के बाद लाश को जलाया क्यों गया।
शायद जीनिया वाकई सच कह रही हो, मेहदी वाकई नहीं मरा। तुम्हें क्या लगता है?
वरियाम उठा और उसे साथ उठने का इशारा किया। थोड़ी देर बाद वो दोनों फार्म हाउस में थे। वरियाम बालकनी में खड़ा था, मोबाइल कान से लगा था और सनोबर नीचे खड़ी थी, उससे भी मोबाइल कान से लगा रखा था, वैसे जैसे चंद रोज़ कबल किसी और मंजर में।
ऊपर आओ और इस तेज़ी से जैसे तुम्हारे शौहर को गोली लगी हो।
अस्तग़फिरुल्लाह, अगर आपने इतना सीरियस होना है तो मैं नहीं खेल रही। वो खफा हुई।
अच्छा ठीक है, ये समझो तुम्हारे बॉस को गोली लगी है। अब ऊपर आओ।
स्नोबर वहीं घास पे बैठ गई और मासूमियत से गर्दन उठाकर ऊपर देखा, गोया कह रही हूँ ऐसे बॉस के तो स्वयं में भी नहीं भाग कर जाऊँ।
तुम आ रही हो या मैं नीचे आकर तुम्हारा जनाजा निकालूं?
वरियाम फ़ोन पर गुर्राया तो वो फ़ौरन ऊपर भागी। तकरीबन दो से तीन मिनट बाद वो तीसरी मंजिल में थी।
जिस कमरे की बालकोनी में वरियाम खड़ा था, वो कोई जदीद स्टाइल का सिटिंग एरिया था, जिसकी चारों दीवारें शीशे की थीं। वो दरवाज़ा खोलकर अंदर आई, सांस फूला हुआ था। कमरे में खून के धब्बे अब भी थे।
कत्ल का इल्ज़ाम लगे या ना लगे, उस पर एविडेंस टेम्पर का केस ज़रूर बनेगा।
वो बेहद संजीदगी से अपने अतराफ में देखते हुए कह रहा था, आप उस लड़की की मदद कर रहे हैं? वो हैरान हुई, एक एक दराज खोलकर दोबारा चेक कर रही थी। वहाँ बस मामूल के इस्तेमाल किया सामान था।
मैं सिर्फ अपने शैतानी दिमाग को पुरसुकून कर रहा हूँ। मुझे वो इंसान चाहिए जिसने ये किया है। वो नहीं मिला तो मुझे सुकून नहीं आएगा।
वरियाम बालकोनी में पंजों के बल बैठा फर्श को गौर से देख रहा था। जगह जगह सर्द कार्ड रखे थे, जिनके गिर्द सफ़ेद दायरे थे और कार्ड्स पे नंबर्स लिखे थे। ये नंबर फोरेंसिक टीम ने सबूतों की निशानदेही के लिए लगाए होते हैं। उसी पल उसकी नज़र ने बालकोनी के फर्श को छूते शीशे के साथ अटका कुछ सिल्वर सा पेंडेंट देखा। उससे खींच कर निकाला और आंखों के आगे किया। एक बेहद सादा और सस्ता सा हंस का पेंडेंट। उसे सीने के सामान में एक हमिंग बर्ड का पेंडेंट भी मिला था। मेरी के शर्ट पे शाहीन के कफलिंग से।
ये देखो, शायद वो इजहार के लिए ये लाया था।
आप तो ऐसे खुश हो रहे हैं जैसे आपको देने वाला था। वो कुलस कर बोली।
जैसे तुम सिगरेट के ये पैकेट देखकर खुश हो रही हो कि ब्रांडेड सिगरेट मैं तुम्हें लेने दूंगा।
दराज से उसकी जेब में मुंतकिल होती सिगरेट देखकर वो तंज कर गया। पेंडेंट जेब में डाला और अपना कंधा थपक कर खुद को शाबाश दी।
जो मर्द सस्ती चीज़ों से इजहार करने की ज़रूरत रखता है उसकी मोहब्बत बहुत कीमती और महंगी है, और जो लड़की उन सस्ती चीज़ों को गले में डाल कर घूमती है वो पैसे के लिए कत्ल नहीं करती। तफ्तीश मुकम्मल हुई, जीनिया हाकिम बेगुनाह है।
वो कमरे से बाहर निकला। सनोबर इम्पोर्टेड सिगरेट्स को हसरत से देखती हुई बाहर निकल आई। डिफेंस रिमांड का छठा और आखिरी रोज़ था। वो कुर्सी पे उसके सामने बैठी थी। नकाहत से उसके हाथ लर्ज़ रहे थे। आंखों के नीचे ज़ख्म के निशान थे और जिस्म पे ऐसे लातादाद निशान थे। उसके होंठ पीड़ी ज़दा थे, बाल उलझ कर रह गए थे। वो कमज़ोर हो गई थी। वरियाम बेतासुर निगाहों से उसे देख रहा था। इस कोठरी में आने से पहले वो जज्बात बाहर छोड़ कर आता था।
तुम अपनी आज़ादी खरीद सकती हो। तुम अगर कातिल नहीं हो तो मुझे उस दहलीज पे छोड़ कर आओ जिसने के अंदर मुझे कोई कातिल मिले।
मेज़ पे पेपर वेट घुमाते हुए ऑफर दी। वो बगैर कुछ कहे कुर्सी पे की पुश्त से सर टिकाए गहरी सांस लेती रही। वहाँ अब गहरे निशान थे।
मैं तुम्हें आज रात रिलीफ दूंगा। तुम्हारे पास बहुत वक्त है, सोचो और फिर बताओ। यहाँ रहकर मज़ीद जलील होना है या बाहर निकलकर उस इंसान को कुत्ती से पकड़ना है जो तुम्हें यहाँ लाया।
वो अब भी कुछ नहीं बोली। वरियाम ने गहरी सांस अंदर खींची। पेपर वेट मेज़ पे एक तरफ रखा। जर्द बल्ब की रोशनी में उसका चेहरा धुंधला नजर आ रहा था।
एक लड़का था, वो म्यूज़िकल स्टोर पे काम करता था। उसे म्यूज़िक से बहुत इश्क था, जुनून की हद तक। एक एक कैसेट, एक एक गाना, एक एक गज़ल उसे क्लासिकल, मॉडर्न, तारीखी, हर तरह का म्यूज़िक याद था। उसकी रूह म्यूज़िक के लिए थी।
वो माज़ी के गर्दाब में मिट्टी से अटे हुए किसी किताब के पन्ने को खोलकर ज़ख्मी दिल से कोई कहानी पढ़ रहा था।
स्टोर का मालिक सख्त गिर था। उसने लड़के की छः माह की तनख्वाह उसे नहीं दी, लेकिन लड़का स्टोर छोड़कर नहीं जा सकता था, क्योंकि उसे लगता था उसका मालिक उसे कहीं और भी सुकून से रहने नहीं देगा। एक जहन्नुम के बाद उसके लिए दूसरी जहन्नुम होगी। वो बहुत वर्नाबिल हो गया था। उससे खौफ से उस जगह पे जलील होना चुना, क्योंकि बाहर उसके लिए एक और जहन्नुम थी।
वो रुका तो वक्फ किया।
फिर एक दिन उसकी माँ बीमार हो गई। लड़के ने अपनी तनख्वाह से कुछ हिस्सा मांगा। मालिक ने फिर मना कर दिया और कहीं चला गया। उसे लड़के को सज़ा देकर बहुत मत सुकून आता था। लड़के के छोटे भाई माँ को अस्पताल ले गए, लेकिन इलाज के लिए रकम नहीं थी। उसे किसी भी तरह अपना बचाव करना था। उस रोज़ उस स्टोर में बैठकर उसने गौर किया। उसे चांस लेना था या इसी जहन्नुम में मर जाना था। और फिर उस स्टोर से आधे से ज़्यादा केसेट्स उठाकर एक बैग में डाली और ये काम करते हुए रो रहा था, क्योंकि वो केसेट्स आम नहीं थी और फिर उसे सारी केसेट्स बाजार जाकर बेच दी।
जीनिया ने हल्की सी आंखें खोलकर उसे देखा। उसकी आंखें उस पल बेहद मुख्तलिफ आंखें थीं। वरियाम बेग कोई और इंसान था।
मालिक को लगा था ये तो एक नामुमकिन हरकत होगी कि म्यूज़िक का आशिक यूं म्यूज़िक को कोड़ियों के दाम बेच दे, लेकिन कई बार अपने बका के लिए ऐसे काम करने पड़ते हैं जो किसी ने सोचे भी ना हो। जिस जहन्नुम को हमने जहन्नुम समझकर वहाँ हमेशा के लिए रहने का सोच लिया होता है, वहाँ से हाथ पैर मारकर निकलना पड़ता है, क्योंकि इंसान उम्मीद पे चलता है। आखिरी जहन्नुम यहाँ नहीं है, फिर गिव अप क्यों करें और अपना डिफेंस क्यों ना करें? चांस लेने पड़ते हैं। क्या पता इस जहन्नुम के बाद कोई जन्नत हो, और अगर ना भी हुई तो किसी इंसान को ये हक नहीं कि वो हमें जहन्नुम में रखे। खुद पे सबसे ज़्यादा हक हमारा है।
उसकी आंखें, उसका लहजा और वो बातें सीनियर हाकिम नवाब किसी ख्वाब से जागी थी। वो कहकर वहाँ रुका नहीं था, चला गया था। जीनिया ने अपने जिस्म में एक नई उम्मीद महसूस की। थाने की वो कोठरी अगले कई मिनट उसकी बातें अपने अंदर जज्ब करती रही। वरियाम बेग की सुरमाई गाड़ी एसपी ऑफिस के बाहर आकर रुकी। वो हाथ में एक कार्टन लिए बूट से दरवाज़ा बंद करता अंदर आया। पाँच मिनट बाद वो एसपी ऑफिस में था। फ़ारूकी साहब उसे देखकर खिल उठे।
कहो फिर बरखुदार, क्या खबर लाए हो?
उससे कॉटन से सफ़ेद रंग का चूरा निकाल कर मेज़ पे रखा और एसपी को देखा।
ये ड्रग्स हैं, लेकिन इस्लामाबाद और कराची में नहीं आई हैं और इसे खरीदने की इस्तात बहुत कम लोगों की है। कातिल ने जहाँ से फायर किया ये हमें उस जगह से मिला है। लड़की का फ़ोन रिकॉर्ड, मिलना मिलाना, दोस्त दुश्मन सब देख लिए। उन सब में कोई भी एक ऐसा इंसान नहीं है जिसके ज़रिए वो ऐसे कातिल को हायर करवा सके जितनी महंगी ड्रग्स इस्तेमाल करता हो।
कहते हुए उससे मेहदी के दोस्त जो मुल्क से बाहर और मुल्की थे उनसे कॉल की एक लिस्ट रखी। लिस्ट में तीन नाम अंडरलाइन थे।
मैंने इनसे बात की और इन तीनों लोगों को मेहदी के निकाह का इल्म था और इन तीनों का बयान एक ही है कि मेहदी के मुंह से जीनिया के लिए हमेशा तौसीफ़ी जुमले सुने हैं। यहाँ तक कि उसका दोस्त जो ट्रैवल एजेंट है उससे ये भी बताया कि जीनिया ने लंदन जाने से साफ इनकार कर दिया था क्योंकि वो मेहदी की मदद नहीं लेना चाहती थी। वो एक खुददार लड़की है। तुम कहना क्या चाहते हो? ये कि जीनिया हाकिम ना कातिल है न शरीक कत्ल।
तहम्मुल से एक एक लफ्ज़ अदा किया।
और वो इतना पैसा जो खाती रही है वो बहन बनाकर खिलाया था कम्बीर ने, बीवी बनाकर खर्च किया था।
वरियाम एक बार फिर उसी तहम्मुल से बोला,
मर्द की मोहब्बत ऐसी होती है जिससे हो उस पर खर्च करता है वो। इस तरह तो हम ये कह दें कि शाहजहां की बीवी ने गन पॉइंट पे ताजमहल बनवाया था। किसी शोहर के बीवी पे पैसा खर्च करने पे बीवी पे कत्ल की दफ़ा नहीं लगा सकते। तुम इस्तिगासा की टीम से हो, वकील सफाई नहीं। तुम वो ढूंढो जो हम चाहते हैं। वो लड़की कातिल है या नहीं मुझे फ़र्क नहीं पड़ता। डिपार्टमेंट की बका इसी में है कि अगले तीन से चार माह वो लड़की हमारी तहवील में रहे, बल्कि उस पर एविडेंस टेम्पर का केस बन सकता है। कातिलों के साथ उसका ताल्लुक बनाओ, उठाओ ये सब यहाँ से।
नागवारी से कार्टन की जानिब इशारा किया।
वो लड़की है सर, उसकी ज़िंदगी तबाह हो जाएगी।
वरियाम के अंदाज में कुछ नहीं बदला। एसपी साहब ने बाकायदा ठहर कर उसे देखा।
उसकी जुल्फ़ों के असीर हुए हो तो उसे अदालत ले जाने में दो दिन बाकी हैं और वो तुम्हारी तहवील में है। जो चाहे करो, लेकिन ये बकवास लेकर मत आना कि अदालत उसे रिहा कर दे। Now get lost.
वरियाम ने सर को असबात में हिलाया, सामान वापस कार्टन में डाले और सुर्ख चेहरे के साथ उस ऑफिस से पलट गया। एक फैसला था जो वो कर चुका था और अब बस उस पर कायम रहना था। रात गहरी थी और स्याह भी। सन्नाटे उसकी जान को आ रहे थे। ये तन्हाई उसे खौफजदा कर रही थी। मामलात इस नहज पर आ जाएंगे, वो मरा हुआ मर्द उसे इस तरह याद आएगा, ये कब सोचा था। लाउंज में तन्हा बैठा वो शख्स धुएं के मरगोले हवा में उड़ा रहा था। हैंगिंग लैंप की हल्की रोशनी उसके बाएं रुख पे पड़ रही थी। दफातन कोई आहट आई, फिर बूटों की चाप, फिर उससे अपने करीब किसी की मौजूदगी को महसूस किया।
अब क्यों आ जाते हो? अब तो हम दोस्त भी नहीं ट्रेजिडी। हम दोनों के कई ताल्लुक निकलते हैं, दोस्ती ना सही दुश्मनी सही।
वो कंधे उचकाते हुए बोला। फिर कैस के हाथ से सिगार लेकर एशट्रे में बुझा दिया। बराक ने क्रिस्टल मेज पे सफ़ेद नमक जैसे ज़र्रात भी देखे और कैस की आंखों का गुलाबीपन भी। उससे अफसोस हुआ, बेहद अफसोस।
मलका तुमसे मिलना चाहती है।
कैस इस्तिहज़ाई अंदाज से मुस्कुराया।
ओह बराक, ओह तुम अब भी उसकी सिफारिशें ला रहे हो। मना नहीं कर सकता था, तुम्हारी तरह उससे भी कई ताल्लुकात निकलते हैं। किसी से नहीं मिलना, जाओ यहाँ से।
उसने अपना वजूद सोफे की पुश्त पे डाल दिया।
सब खत्म हो सकता है लूसीफर, लेकिन हमारा ट्रियो नहीं। हम दोस्त थे यार।
मलामत से मलामत थी।
मैं तुम सबको दोस्त समझता रहा। तुम लोगों ने मुझे पागल समझा, फ़ायदा उठाया। मलका मुझे बता सकती थी मेहदी और जीनिया के दरमियान क्या है। उसे बताना चाहिए था। तुम, जीनिया, मेहदी, तुम सब एक जैसे थे। तुम सब।
उसके लहजे में दिल को चीर देने वाला कर्ब था।
तुम खुद कौन हो? कैसे इंसान हो? तुम्हें पता भी है थाना एक औरत के लिए कैसा होता है। तुम उससे ऐसा इंतकाम कैसे ले सकते हो? इंतकाम के कोई एथिक्स नहीं होते। उसे बुलंदियाँ चाहिए थी। मैंने जिल्लत में उसे बुलंद से बुलंद मुकाम दिया है। उसे किसी मर्द का साथ चाहिए था। थाने में, कचहरी में इतने मर्द हैं कि वो गिनती भूल जाएगी। वो चाहती थी लोग उसे याद रखें। अब हर कोई उसे याद रखेगा। घर की चार दीवारी छोड़ बाजार उसने खुद चुना था।
ज़हर खन लहजा। बराक तासुब से उसे देख रहा था।
तुम्हें देखकर कोई यकीन करेगा तुम वही मर्द हो जो उसके लिए मरने और मारने को तैयार था। अब भी तैयार हूँ, लेकिन जो गलती उसने की है हिसाब तो देना पड़ेगा ना। मेरे अलावा खुद पे किसी और का इख्तियार कैसे दिया उसने?
वो बड़बड़ाया।
तुम पछताओगे। औरत जिल्लत नहीं भूलती, ना देने वाले को। तुम्हें माफ़ नहीं करेगी वो। उस मर्द को वो खो चुकी है जो उससे माफ़ी मांगा करता था। अब ये काम सारी ज़िंदगी वही करेगी।
वो सीधा हुआ। बराक ने उसकी आंखों में वहशत देखी।
अपनी हर गलती का एतराफ़ करेगी वो। उसकी उठी हुई गर्दन मैं तुम्हें झुका कर दिखाऊंगा। उसकी बाकी की ज़िंदगी यहाँ मेरे कदमों में गुजरेगी।
जुनून भी उसके सामने छोटा लफ्ज़ था।
और इस सब के बाद क्या वो कहाँ जाएगा कभी सोचा है? उसका हर रास्ता मुझ पर आकर ख़त्म होता है। मैं उसे वापस अपने पास लाऊंगा। दुनिया के रहमो करम पे कैसे छोड़ूंगा? मोहब्बत है वो मेरी। तुम्हें लगता है मैं उसे कभी छोड़ सकता हूँ?
बराक कुछ कहना चाहता था मगर चुप रहा। वो अब उठ रहा था मगर नशे की ज़्यादती थी कि क्या वो वापस सोफे पर गिर पड़ा, फिर हंसा। अगले कई लम्हे वो हंसता रहा, बेख्तियार बिला वजह दीवानों की तरह बेबसी से। उसकी आंखें गुलाबी से सुर्ख पड़ रही थीं। बराक ने उसे सहारा देकर उठाना चाहा। वो उसका हाथ झटकते हुए खुद ही उठ खड़ा हुआ। अंधेरे से लाउंज से निकलकर वो अब राहदारियों से गुजर रहा था। कई बार वो गिरा, फिर उठा। हर कमरे, हर राहदारी में कहीं रुक कर वो उससे तलाश करता था, उससे पुकार रहा था। उसका भाई जो अब नहीं था। हर बार हर पुकार पे जब जवाब नहीं आता तो कैस का दिल हर दफ़ा पहले की तरह दुख रहा था। अपने कमरे में जाने के बजाय वो मेहदी के कमरे में आया। बत्ती बुझी रहने दी। ज़ीरो बल्ब की रोशनी में वो अलमारी के करीब आकर रुका। उसके कपड़े, जूते, स्वेटर, बूट, वो एक एक चीज़ को देखता रहा। दिल में कोई मीहें गा रहा था। उसका चेहरा गीला हो रहा था। उसके गले में आंसुओं के गोले बन रहे थे। दुनिया के सामने वो अदाकारी होती या झूठ, आज यहाँ खड़े उससे कमरे में उसे ना देख उसे पता चला था उससे क्या खोया है।
उससे मेहदी नहीं, उससे दुनिया खो दी थी, उससे भाई नहीं, दिल का एक हिस्सा खो दिया था। कोई उसके लिए उसका बाजू नहीं बन सकता था, कोई कैस का मेहदी नहीं बन सकता था, कोई नाइटमेयर का ग्रीन वूंड नहीं बन सकता था। सारी दुनिया एक तरफ, उसका मेहदी एक तरफ। वो घुटनों के बल फर्श पे बैठा बच्चों की तरह रो रहा था। उसका चेहरा, उसकी आंखों का कर्व दिल को चीर रहा था।
काश तुम उस फरेबी औरत की बातों में ना आए होते। काश तुमने अपने भाई को चुना होता।
उसके स्वेटर को सीने से लगाते रोता जाता और कहे जाता,
तुमने मेरा नुकसान कर दिया, तुम चले गए हो और अब मुझे लग रहा है तुम्हारे बगैर मैं क्या करूँगा। तुम्हारे बगैर तो मैं कुछ नहीं, मैं तुम्हें कहाँ से वापस लाऊं?
कोई उसकी ये हालत देख लेता तो कलेजा मुंह को आ जाता। कैस ज़मान गंभीर के पास सिल था और वो धड़कन खो चुका था, धड़ था और वो बाजू खो चुका था। दुनिया थी मगर रंग खो चुके थे, मेहदी नहीं था और वो दुनिया खो चुका था।
मैं तुम्हें कहाँ से वापस लाऊं? तुमने मुझसे क्या क्या छीन लिया, तुमने ऐसा क्यों किया?
वो रोते हुए चीख रहा था, बुलंद आवाज़ में गिरिया कर रहा था। कैस को लग रहा था उसका दिल फट जाएगा। चंद लम्हे बाद वो मेहदी के बिस्तर पे था। उसकी चादर सर तक ताने हुए, उसका तकिया सीने से लगाए, उसी की खुशबू आसपास महसूस करते हुए आंखें मूंद दिया। उसके चेहरे पे आंसुओं के मीठे मीठे निशान थे। मेहदी उसे याद आ रहा था, बेतहाशा, बेहद। वो सारी ज़िंदगी यूं ही याद आएगा, कैस उसे भूल नहीं पाएगा। ये वो ज़ख्म थे जो चौदह साल पहले लगने वाले ज़ख्मों से ज़्यादा तकलीफ़ दे रहे थे। उसे खोकर सारी उम्र खसारा थी। आखिरी मुलाकात। सुलाखदार दरवाजे के बाहर खड़ी शेसल सिम्पसन बेयकीनी से उसे देख रही थी। ये वो लड़की नहीं थी जिसके साथ उसने डेढ़ साल गुजारा था। ये वो भी नहीं थी जिससे वो चंद रोज़ पहले मिली थी। ये कोई और थी जिसे पहचानने से वो इनकारी थी। ये उस सुबह का जिक्र है जब उसे अदालत के लिए ले जाया जा रहा था और बहुत ज़्यादा कोशिशों के बाद बिलाखिर उससे मिलने में कामयाब हुई थी। मैंने बहुत कोशिश की कि मुझे एक बार तुमसे मिलने दिया जाए, लेकिन कोई मुझे तुमसे मिलने नहीं देता था क्योंकि मैं तुम्हारी फैमिली नहीं हूँ। सलाखों के पार उसे जीनिया के हाथ थामने जाए, वो हाथ सलाखों से हटा गई। मुझे बताओ मैं तुम्हारे लिए क्या करूँ? मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा यार। मैं आज हर सूरत कैस से मिलने की कोशिश करूँगी। उसकी आंखें नम हुई थी। मुझे तो अब तक ये यकीन भी नहीं आ रहा कि मेहदी नहीं रहा। जब उससे बराक की तस्वीर मुझे भेजी थी तब। जीनिया हाकिम नवाब एक ख्वाब से जागी थी। उसने शेसल को देखा, उसका ज़हन एक और नहज पे गया और वो सांस नहीं ले सकी। वो फैली आंखों से उसे देख रही थी। मैं ये कैसे भूल गई, मैं कैसे भूल गई? वो गैर यकीनी से बादिक्कत बोल पाई। क्या हुआ, तुम क्या भूली हो? सब ठीक तो है? मुझे वरियाम से मिलना है, प्लीज़ अदालत जाने से पहले मुझे उससे बात करनी है। वो यहीं कहीं बाहर होगा, तुम उसको यहाँ भेजो प्लीज़।
उसका मुझसे छत्तीस का आंकड़ा है। इतने दिन मिलने भी तो उसी ने नहीं दिया। तुम्हें क्या काम है बताओ मुझे। तुम उससे जाकर कहो लड़के ने कैसेट्स भेजकर बिल्कुल ठीक किया। बका हर चीज़ पे भारी है। वो तेज़ तेज़ कह रही थी, उसकी आंखों में रोशनियाँ थीं। शेजल उलझ कर उसे देखती रही, मगर वो उसके लिए कुछ करना चाहती थी, इसीलिए पलट कर वापस वरियाम के ऑफिस तक आई। वो अदालत जाने की तैयारियां कर रहा था। थाने के बाहर एक बार फिर रश था, जिसका शोर यहाँ तक आ रहा था। वो उसके ऑफिस के दरवाजे पे रुक गई। जीनिया को तुमसे बात करनी है, दो मिनट उसके बाद सुन लो।
तुम्हारी जीनिया के बाप ने मुझे नौकर रखा था या तुमने? मिल लिया ना, अब जाओ अपना काम करो।
तुम्हारा मसला क्या है? तुम मुझे इस तरह क्यों ट्रीट कर रहे हो जैसे मैं कोई क्रिमिनल हूँ? ना तुम मुझे मिलने देते हो ना, बल्कि वेट, तुम मुझसे वही बदला निकाल रहे हो ना उस दिन ऑफिस में जो कुछ हुआ।
मैं दिन में हजार बदतमीज़ और बदलिहाज औरतों से टकराता हूँ। अगर तुम उनमें से एक हो तो मुझे याद नहीं।
वो अब भी सुरमाई रंग के कार्टन में सामान भर रहा था, शेजल की तरफ से मुकम्मल बेनियाज। मैं भी दिन में कई भीख मंगू से मिलती हूँ। अगर तुम उनमें से एक थे तो मुझे याद नहीं। अब तुम मुझे ये बताओ कि तुम मुझे मिलने क्यों नहीं देते? बाजू सीने पे बांधे धुंधी से पूछा।
क्योंकि तुम कैस गंभीर की दोस्त पहले हो। कातिल, मकतूल, मुलजिम, तुम्हारा हर एक से ताल्लुक है, हर एक से हमदर्दी। मिलकर मेरा वक्त बर्बाद करवाओगी और कुछ नहीं।
वो खौफ से कह रहा था। शेजल ने सब किया। वो कह रही थी लड़के ने कैसेट भेजकर दुरुस्त किया, बका के लिए कुछ भी। फाइल्स का पलंदा उसके हाथ से छूटते हुए बचा। वो तेज़ी से मुड़ा और ऑफिस से बाहर निकल गया। कमरा तफ्तीश में वापस आते हुए वो एक मुख्तलिफ चेहरे से मिला। वो लड़की जिसे सात रोज़ का रिमांड भी नहीं तोड़ सका था, वो जीनिया हाकिम थी। वो उसे देख रही थी। उसकी आंखों में आंसू चमक रहे थे। गर्दन उठी हुई थी। वो नहीं टूटी थी, वो नहीं टूट सकती थी। कई बार बका का रास्ता वहाँ से होता है जहाँ सोच नहीं पहुँच सकती। तुमने सही कहा था। वो दरवाजे के करीब आई।
मैं खुश हूँ तुमने वो रास्ता ढूंढ लिया।
उसे देखते हुए पेंट की जेबों में हाथ डाले गर्दन झुकाए हंस पड़ा। जीनिया भी उसके साथ हंसी थी। अगले चंद घंटे मुख्तलिफ कार्रवाइयों में गुजरे। उन दोनों के दरमियान जो बात हुई वो किस्सा फिर सही। कोई तीन घंटे बाद police मोबाइल अदालत की तरफ रवाना हुई। आगे पीछे तीन से चार police की और बाकी गाड़ियाँ थीं। भारी नफरी और असले से लेस गाड़ियाँ। गाड़ी अदालत की तरफ रवाना थी जब वकार का फ़ोन बजा। उससे मोबाइल कान से लगाया, सामने से किसी की बात सुनी और उसका दिमाग भग से उड़ा। वायरलेस पे फ़ौरन वरियाम से राब्ता किया।
वरियाम, एक मसला हो गया है।
वो उलझन और परेशानी के आलम में कह रहा था।
मकतूल के फैंस का एक जम्मे गफीर अदालत के रास्ते में खड़ा है और वो मुश्ताल है। अगर हम वहाँ से गए तो मुसीबत हो सकती है। रास्ता बदल लेते हैं। एक ढंग का काम नहीं हो सका तुमसे। रास्ता क्लियर करवाने को बोला था ना।
वो फ़ोन पे झुंझलाया, फिर माथे को मसला।
ऐसा करो, तुम रास्ता बदल कर जाओ, बाकी सारी गाड़ियाँ तुम्हारे साथ होंगी, स्नोबर और मुलजमा मेरे साथ। जाओ रास्ता बदलो।
किसी फ़िल्म में ड्रोन से रिकॉर्ड किए कैमरे के किसी मंजर से देखो तो चार गाड़ियाँ अपना रास्ता बदल रही थीं। वरयाम अगली नशिस्त से उतर कर पिछली नशिस्तों की तरफ़ आया। स्नोबर ने गाड़ी का स्टीयरिंग व्हील संभाला। सीनियर हाकिम के चेहरे से काला कपड़ा हटाया गया। तब उसके लिए मंजर कुछ वाज़ेह हुआ। वरयाम उंगलियों में पिस्तौल घुमाते हुए उसे देख रहा था। वो अब भी आँखें झपक झपक कर कुछ देखने की कोशिश कर रही थी।
मेरे संकी दिमाग को इशारा देकर तुम अपनी आज़ादी कमा चुकी हो।
मतलब? बोल जी।
भाग जाओ। अदालत जो तुम्हारे साथ करेगी वो सह नहीं पाओगी। ना तुम, ना मेरा ज़मीर, ना तुम्हारा खानदान।
मैं कहीं नहीं भागूँगी। मैं कातला नहीं हूँ। तुम अब भी मुझ पे शक कर रहे हो। मैंने मैंने नहीं मारा। वो तेज़ तेज़ बोल रही थी। आजकल उसे हर मर्द से ही खौफ आता था। मेरा फेयर ट्रायल होगा। मैं बाहर आ जाऊँगी और
तुम अगले तीन से चार साल तक जेल में सड़ती रहोगी।
वो उसकी बात काट कर बोला।
चुपचाप बात सुनो मेरी।
वो सख्ती से कहते हुए आगे आया।
आज अदालत में मैं बताऊँगा कि मुझे तुम्हारे खिलाफ सबूत नहीं मिले, लेकिन मुझे ये भी बताना होगा कि तुम कत्ल के चंद मिनट बाद लाश के बेहद करीब थी और यहाँ इस्तिगासा को मिला एविडेंस टेम्पर का केस। मेहदी ने तुम्हारे लिए बहुत पैसा खर्च करवाया है और यहाँ तुम पे दफ़ा लगेगी कि तुम मकतूल को मुख्तलिफ़ तरीक़ों से धमकाती रही और वो तुम्हारा मुँह बंद करने के लिए पैसे देता रहा। ये तो सिर्फ मैं बता रहा हूँ, इस्तिगासा तुम पे ऐसे ऐसे मुकदमे लगाएगा जो तुमने ख्वाब में भी नहीं सोचे होंगे। तुम्हारा कोई किरदार नहीं बचेगा, तुम पूरी तरह तबाह हो जाओगी, कोई तुम्हारा यकीन नहीं करेगा। उसके बाद जेल, तुमने जेल देखी है, वहाँ कोई जिन्स नहीं होती। वहाँ नया आने वाला हर कैदी सामान होता है जिसे हर तरह से इस्तेमाल किया जाता है। तुम तबाह हो जाओगी।
और भाग कर छुप कर क्या मिलेगा? कातला का लेबल।
कौन है ये लेबल देने वाला? दुनिया ना। वो तब नहीं आई जब तुम सात दिन इस कोठड़ी में मार खाती रही, सड़ती रही, जब अदालत में कैसे तुम पे घटिया इल्ज़ामात लगाए।
उसके गले में कुछ अटका।
कई बार बका का वक्त तय होता है। लड़की ने उस म्यूजिकल स्टोर से निकलने में देर कर दी थी। उसकी माँ मर गई थी। वो अगर वक्त पे हिम्मत कर लेता तो उसकी माँ बच सकती थी।
तुम्हारा करियर, तुम क्या करोगे? मारे बेबसी की वो रोने लगी थी। उसका गला भारी हो रहा था। सारा जिस्म कपकपाहट का शिकार था।
मेरे करियर को कुछ नहीं होगा। मुझ जैसा जीनियस आदमी डिपार्टमेंट की मजबूरी है।
वो हंसते हुए बोला। सीनिया नहीं हंस सकी। मैं कहाँ जाऊँगी? मैं जा ही कहाँ सकती हूँ? उसे अपना सांस बंद होते हुए महसूस हो रहा था।
कराची लोगों का समंदर है वहाँ। मैं तुम्हें शहर से बाहर छोड़ कर आऊँगा। तुम्हारा भाई, तुम्हारे चचा और तुम्हारे दादा वहाँ तुम्हारा इंतज़ार कर रहे होंगे। बशर से बात हुई है मेरी, वो तुम्हें कराची ले जाएगा। police उन्हें ढूँढने तुम्हारे अबाई गाँव आएगी। कुछ वक्त बाद जब असल कातिल मिल जाएगा तब तुम वापस आ जाना। ओके?
क्यों कर रहे हो? क्यों अपना करियर ख़त्म कर रहे हो? चंद लम्हे वो खामोशी से उसे देखता रहा। कहने को अल्फाज ख़त्म हुए थे। वो सुनहरी आंखों वाली लड़की में बस एक मज़लूम लड़की देख रहा था।
मर्दों का मुआशरा है, गलत मर्द को सही मर्द नहीं रोकेगा तो हिसाब ख़राब हो जाएगा। मैं चाहता हूँ लोग मुझे देख कर कहें सब मर्द एक जैसे नहीं होते।
वो कहकर एक बार फिर हंस पड़ा। वो हाथों में चेहरा छुपाकर बुलंद आवाज़ से बच्चों की तरह रो रही थी। वो सात दिन कबल इस आज़ादी की कीमत न समझ पाती, मगर अब उसे जिद्दोजहद करनी थी। वो एक जहन्नुम में नहीं रह सकती थी। उसे अपनी ज़िंदगी पे समझौता नहीं करना था। वरियाम अब जेब से एक सिल्वर रंग की चेन निकाल कर उसके तरफ बढ़ा रहा था। जीनिया ने गर्दन उठाकर देखा और साकित रह गई। वो सफ़ेद हंस और घोंसला, वो घर था, एक खूबसूरत घर। जीनिया ने हथेली फैलाई। वरियाम ने वो चेन और हंस उसे थमा दिया। घर, वो बस एक घर था, जीनिया और मेहदी गंभीर का घर।
शायद वो तुम्हें ये देना चाहता था।
आंसू टिप टिप उसकी हथेली को भिगो रहे थे। वो अकेली थी और उसके साथ वो नहीं था जो उसके गिर्द बाजू फैलाकर कहता था सब ठीक हो जाएगा, जो उसका हाथ पकड़कर उसे तसल्ली देता था, जो उसे सर्दी में हरारत देता था, जो आधी रात को बीच सड़क पर उसके साथ बैठ जाता था, जो उसका रहबर था, उसे रास्ता दिखाता था, उसकी हिम्मत बांधता था। कई दफ़ा हम लोग नहीं खोते, कई दफ़ा हमसे ज़िंदगी खो जाती है। जीनिया हाकिम की ज़िंदगी से ज़िंदगी खोई थी। वो पेंडेंट को लबों से लगाए आंखें मूंद गई। आंसू पल पल बह रहे थे। वो याद आ रहा था, वो हमेशा याद आता था। चंद लम्हे बाद उससे अपनी गाड़ी के सामने एक गाड़ी रुकते हुए देखी। उसे सवालिया नज़रों से वरियाम को देखा। वह कंधे उचकाते हुए गाड़ी से उतरा।
चेंज ऑफ प्लान, शहर से बाहर अब तुम्हें तुम्हारा भाई लेकर जाएगा। चलो उतरो।
उसके सामने खड़ा हाथ उसके आगे फैला गया। जीनिया ने उसका हाथ नज़रअंदाज किया और खुद नीचे उतर आई। बशर गाड़ी से बाहर आया था। उसका चेहरा हर किस्म के तासुर से खाली था। वह करीब आया। वरियाम ने अपनी पिस्तौल को चूमा, फिर उसकी तरफ बढ़ाया। बशर ने उसकी पिस्तौल अपने हाथों में ली और फिर पूरी कुव्वत से घुमाकर तीन से चार ज़रबें उसके चेहरे पर दे मारी। वो खड़ा था, हाथ घुटनों पर रखता, झुककर दर्द बर्दाश्त कर जाता। खून की लकीर उसके माथे से निकलकर उसके चेहरे पे बह रही थी। चंद लम्हों बाद बशर उससे हाथ मिला रहा था। जीनिया बस तशक्कुर से उसे देखती रही। बशर वापस उस तक आया और उसे गाड़ी में बैठने को कहा। उसने निगाहें फेर कर अपने दाएं बाएं देखा। ये शहर, इसके लोग, उससे सवार ताल्लुक, वो सब छोड़ कर जा रही थी। वो गाड़ी के पिछले शीशे से वरियाम को देख रही थी। म्यूज़िक के दीवाने लड़के से शायद देर हो गई थी, मगर उसने किसी को देर करने से बचा लिया था। फ़ी ईमान अल्लाह। पेंडेंट मुट्ठी में दबोचे उससे किसी को गायबाना अलविदा कहा था और फिर उसे जाना पड़ा। शायद इस शहर में दोबारा आना उसका मुकद्दर नहीं था। शायद नहीं। वो उसे छोड़ कर जा रही थी। कोई उससे पूछता उसके दिल पे क्या गुजरी थी। चंद घंटे बाद जंगल में आग कैसे फैल जाती है, ये आज पूरे मुल्क को पता चला था। न्यूज़ चैनल्स पे बार बार एक ही पट्टी चल रही थी। मेहदी गंभीर के कत्ल में नामजद मुलजिमा जीनिया हाकिम police मोबाइल से फ़रार। police का कहना है कि मुश्ताल अवाम से बचने के लिए उन्होंने अलग रास्ता इख्तियार किया था और मुलजिमा के घर वालों ने, जो कि कबायली लोग थे, उन्होंने police की गाड़ी पे हमला किया और मुलजिमा को लेकर रवाना। अदालती कमरे में पहली नशिस्त पे बैठे कैस गंभीर के कान के पास रोककर लुकमान ने कुछ कहा था। उसकी गर्दन में गिल्टी से उभर कर मधूम हुई, हाथ लरस गए और टांगों से जैसे जान निकल गई हो। उसके दिल की धड़कन मामूल से तेज़ हुई, मगर बज़ाहिर उससे कोई रद्द अमल नहीं दिया। वो वैसे ही बैठा रहा जैसे बैठा था। हाँ, बस उसका चेहरा लड्डे की मानिंद सफ़ेद पड़ा था। वकील और police को घुरकते जज साहिबान की आवाज़ उसकी समातें प्रोसेस नहीं कर पाई थी। वो धीरे से अपनी जगह से उठ खड़ा हुआ। उसके हाथ लर्ज रहे थे। टाई की नोट खोलते वो गाड़ी तक आया। सीने को मसला, फिर स्टोरेज बॉक्स में पड़ी एक डिबिया से दो गोलियां निकाल कर खाई। सर को सीट की पुश्त से टिका दिया। चंद लम्हे लंबे गहरे सांस लेकर खुद को पुरसुकून किया। फिर आंखें खोलकर गुलाबी पड़ती आंखों से अपने साथ बैठी माँ जबीन को देखा।
मुझे उसकी लोकेशन चाहिए। वो कहाँ है, किसके साथ है, सब चाहिए। मुझसे भाग नहीं सकती वो। वो अगर मुझसे दूर गई तो सारी दुनिया को आग लगा दूंगा।
माँ जबीन ने बागौर उसका चेहरा देखा। वो सफ़ेद पड़ रहा था। क्यों चाहिए? उससे तुम्हारी दी हुई सज़ा झेली। मेरी अब नहीं है, वो उसके पास नहीं जा सकती। करियर, इज्जत, घर कुछ नहीं है उसके पास। और अब वो चली गई, अब वो तुम्हें क्यों चाहिए? कैस गंभीर की रंगत फीकी पड़ी, गले में गिल्टी उभरी। दिल, हाँ उसके दिल को कुछ हो रहा था।
मुझे नहीं पता।
वो बेहद धीरे से बोला,
मुझे कुछ नहीं पता सवाए इसके कि वो मेरी आंखों के सामने रहेगी, चाहे जिस भी हालत में रहे।
ऐसा जुनून, ऐसी दीवानगी अच्छी नहीं होती कैस, बर्बाद कर दोगे तुम सब कुछ।
फ़र्क नहीं पड़ता मुझे, वो मुझसे दूर नहीं जा सकती। उसे मेरे पास आना है किसी भी सूरत।
आंखें बंद कर लीं, लब भींच लिए, सीने में जैसे चक्कर चल रहे हों। उसका हलक खुश्क हो रहा था। सीनिया आगे मगर चली गई तो पीछे महज खसारे थे। वो बस उसे देख कर रह गई। एंड ऑफ द डे उसके पास नहीं आना था। आंसू का एक फंदा था जो उसके गले और दिल में अटक कर रह गया। उससे आंखें बंद कर ली, खोली, फिर कैस को नहीं देखा। वो मुख्तलिफ नंबर्स मिला रही थी। उसकी आंखों में हंसा था। जिससे मोहब्बत करो उससे किसी और से मोहब्बत करते देखना एक मुश्किल काम होता है। उसके लिए भी मुश्किल था।